क्या ईरान में एक Earthquake हुआ है और जो Earthquake ईरान के एक राज्य में हुआ उससे क्यों दुनिया की सारी मीडिया और देशों को यह संकेत गया है कि शायद ईरान ने एक न्यूक्लियर टेस्ट किया है? क्या है इसकी पूरी कहानी और क्यों ईरान, जिसके पास ऑलरेडी इतने न्यूक्लियर रिएक्टर थे, जिसने अमेरिका के साथ एक न्यूक्लियर डील की और कोशिश की अमेरिका ने और दुनिया भर के कई देशों ने कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम से वेपन्स डेवलप ना करे, वो फेल होता दिख रहा है। और हाल में इसराइल के हाथों हमास, हिजबुल्लाह के बड़े लीडर्स की मौत के बाद ये और संकेत मिलने शुरू हो गए हैं कि शायद ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर और तेज़ी के साथ काम कर रहा है। आइए इस वीडियो में जानते हैं इस पूरी कहानी को कि क्या है ये प्रोग्राम, कैसे बनते हैं न्यूक्लियर वेपन्स और क्यों ईरान का ये Earthquake असल में इशारा है एक एटॉमिक या न्यूक्लियर ब्लास्ट का। सबसे पहले आप समझिए ईरान की इस कहानी को कि ईरान के ऊपर आरोप क्या लग रहे हैं। काफ़ी समय से वेस्ट के कई देश आरोप लगाते हैं कि ईरान मिसाइल्स को टेस्ट करता है, ड्रोन्स को सप्लाई करता है और यूरेनियम को एनरिच करता है। सवाल यह है कि यूरेनियम एनरिचमेंट का मतलब क्या होता है। देखिए, किसी भी न्यूक्लियर रिएक्टर में आप यूरेनियम का इस्तेमाल करते हैं, उसके एटम्स को या तो तोड़कर या उसको जोड़कर या फ्यूजन या फिजन के थ्रू आप एनर्जी बनाते हैं, जिस एनर्जी से या आप पावर जनरेट कर सकते हैं या फिर आप उससे बॉम्ब तक बना सकते हैं। नॉर्मली यूरेनियम को अगर आपसे उसको एनर्जी क्रिएट करनी है या बिजली बनानी है तो आप चार परसेंट तक या पाँच परसेंट तक उसे एनरिच करते हैं, लेकिन एक वेपन ग्रेड यूरेनियम 90 परसेंट तक एनरिच्ड होता है। और आरोप यह है कि ईरान का यूरेनियम 60 परसेंट तक एनरिच्ड ऑलरेडी है, तो इसका मतलब वो एनरिचमेंट बढ़ा रहा है। उसका एक ही कारण है कि शायद वो वेपन्स डेवलप करना चाहते हैं। ईरान के ऊपर हो रहे इन आरोपों का जो मेन कच्चा चिट्ठा है वो आता है एक Earthquake से। यूरेनियम और यूरेनियम प्लांट जिसके थ्रू ईरान ऐसा कहता है कि वो केवल पावर जनरेट करता है, जबकि पूरी दुनिया का आरोप है कि वो उनसे वेपन्स बनाने की तैयारी कर रहा है, ये कोई नए आरोप नहीं है। ईरान ने लगातार अपने मिसाइल की रेंज बढ़ाई है और अमेरिका, इसराइल, सऊदी अरेबिया ने भी आरोप उसके ऊपर लगाए हैं कि वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा कर रहा है सीक्रेटली। और ठीक यही एक जो Earthquake हुआ, सवाल उठाता है कि क्या वहां अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट किया गया। ये तब हुआ है जब उससे कुछ हफ्तों पहले ही हिजबुल्लाह के चीफ और हमास के चीफ की मौत हो चुकी है, जो ईरान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक अलाई हैं, जो बहुत बड़े स्ट्रेटेजिक एसेट हैं, जिनके थ्रू ईरान इसराइल पर और अमेरिका पे दबाव भी बनाता है और मिडिल ईस्ट में अपनी पावर को और बढ़ाता है कि देखो हमारे लोगों ने इसराइल की नाक में दम कर रखा है, हम इतने पावरफुल हैं, इतने शक्तिशाली हैं। लेकिन उनकी मौत के बाद सवाल ये उठता है, ये Earthquake एक ऐसे टाइम पर होता है जहां सवालों की सुइयां सीधा सीधा ईरान की ओर जाती हैं। ईरान का एक प्रोविंस है सेमनान। इस सेमनान इलाके में एक Earthquake हुआ, लेकिन इस Earthquake की खास बात थी कि ये ज्यादा स्प्रेड नहीं हुआ। जहां एपिसेंटर था उसके आसपास ही Earthquake अराउंड चार रिक्टर स्केल पे ये नापा गया। इस Earthquake के बाद न्यूज ये बनी कि यहाँ पर ऑलरेडी दो ऐसी अंडरग्राउंड फैसिलिटीज हैं जहां पर ईरान कहता है कि उनका स्पेस प्रोग्राम, या उनका कोई प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम रन होता है और वहाँ के पास ही ऐसी Earthquake का होना ये दिखाता है कि कोई एक बड़ा एक्सप्लोजन यहाँ हुआ है, यानी मोस्ट प्रोबेबली एक न्यूक्लियर डेटोनेशन जिसमें एक बॉम्ब को शायद उन्होंने अंडरग्राउंड टेस्ट किया है और इसी की वजह से सेमनम के इस प्रोविंस में ये Earthquake आया है। इसकी पुष्टि ईरान ने नहीं की है, लेकिन अटकलें बहुत तेज हैं और उसके पीछे वजह क्या है? वजह है कि ईरान का एक हमेशा बढ़ता हुआ न्यूक्लियर प्रोग्राम, वो अगर आप ईरान की पूरी साइट्स को देखें तो वहाँ कई इंपॉर्टेंट जगह हैं जहाँ ऑलरेडी उनकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं। फोर्डो, कोंदाब, नतांज, इस्फहान, बुशेहर, ये कुछ इंपॉर्टेंट जगह जो आप यहाँ देख सकते हैं। फोर्डो, खोंदाब, नतांज, इस्फहान और बुशेहर, ये इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं ईरान की, जहाँ पर वो कहता है कि वो पावर जनरेट करने के लिए इस्तेमाल करता है। लेकिन कहा यह जाता है कि यूरेनियम इनरिचमेंट का लेवल इतना हाई है जो सीधा संदेश देता है कि शायद वो बॉम्ब बनाना चाहता है। अगर हम प्रोसेस को समझें तो आप यूरेनियम ओर को अर्थ से निकालने के बाद एक्सट्रैक्ट करते हो, उसको कन्वर्ट करते हो गैस में, फिर उसको एनरिच किया जाता है U two two three five, U दो सौ पैंतीस एनरिच कर कर उससे वेपन ग्रेड यूरेनियम क्रिएट किया जाता है। इसके लिए आपको यूरेनियम को 90% तक एनरिच करना पड़ता है ताकि आप उससे वेपन बना सको। जब एनरिच्ड यूरेनियम को न्यूक्लियर एनर्जी के लिए आप इस्तेमाल कर पाओ, उसके बाद उसी फ्यूल से प्लूटोनियम निकलता है और उससे आप वेपन ग्रेड प्लूटोनियम भी बनाते हो। नागासाकी में अमेरिका ने प्लूटोनियम बॉम्ब गिराया था, जबकि हिरोशिमा में यूरेनियम बॉम्ब गिराया था। उसी के तहत ये देखा जाता है कि ईरान की हायर एनरिचमेंट ऑफ यूरेनियम ये दर्शाती है कि शायद वो इसीलिए यूरेनियम को एनरिच कर रहा है कि मौका पड़ते ही वो तुरंत अपना बॉम्ब तैयार कर सके और उससे इसराइल या अमेरिका को सीधी सीधी धमकी दे सके कि अगर कोई भी कदम वो उठाते हैं तो उन्हें तबाह करने की क्षमता रखते हैं। अरब कंट्रीज में किसी के पास Nuclear Bomb नहीं है। मुस्लिम कंट्रीज में पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए तो अभी कोई और ऐसी कंट्री नहीं है जिसके पास Nuclear Bomb है, अगर हम टर्की को हटा दें जो नेटो का मेंबर है। तो यहाँ ईरान का Nuclear Bomb बनना ये दिखाता है कि शायद पाकिस्तान की भी थोड़ी ताकत कम हो, क्योंकि उसे ऐसा, उसका ऐसा कहना है कि वही इकलौती ऐसी मुस्लिम कंट्री है, जबकि ईरान की न्यूक्लियर पावर और Nuclear Bomb टेस्टिंग के बाद सऊदी अरेबिया के ऊपर दबाव पड़ेगा कि वो भी कुछ ऐसा करें, क्योंकि उन्हें खतरा है एक मेजर शिया पावर ईरान के इतने पावरफुल होने से। इसराइल बार बार कहता आया है कि वो इनकी न्यूक्लियर साइट्स पर अटैक करेगा, क्योंकि उसे कभी भरोसा नहीं है कि ये बैलिस्टिक मिसाइल जो ईरान बना रहा है लगातार 3500 किलोमीटर की रेंज की मिसाइल जो हैं ये सिर्फ शांति के लिए बन रही हैं। अभी जब युद्ध चल ही रहा है मिडिल ईस्ट में, इसराइल जिनमें इन्वॉल्व है, वहां पर दबाव में आता ईरान क्लियरली ये दर्शा सकता है कि वो ये कैपेबिलिटी रखता है और इस प्रोग्राम पर काम कर भी सकता है। ये पहली बार नहीं है कि ईरान को रोकने की कोशिश की गई है। जब बराक ओबामा अमेरिका के राष्ट्रपति थे तब एक एग्रीमेंट किया गया जे सी पी ओ ए, ठीक है, जिसके तहत ईरान जब ये कह रहा है कि हम न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बना रहे, तो अमेरिका ने कहा चलो भाई ठीक है, आप इस एग्रीमेंट को में आ जाओ, जिसके तहत आई ए ई ए यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ये आपके सारे फ्यूल को, आपकी माइनिंग को, आपके कन्वर्जन को, आपके एनरिचमेंट को, आपके मैन्युफैक्चरिंग को और आपके रिएक्टर्स को इंस्पेक्ट करेगी।
जिससे कि वो उसको मॉनिटर कर पाए और ये सबको पता लग पाए कि आप ऐसा कोई काम नहीं कर रहे हो। इसके अलावा जो इनकी इंपॉर्टेंट रिएक्टर्स थे, फॉर एग्जांपल फोर्डो को एक टेक्नोलॉजी सेंटर में बदल दिया गया, नतांज को एक इकलौता ऐसा एरिया छोड़ा गया जो यूरेनियम एनरिचमेंट प्लांट था, और अराक को जहां पर एक हैवी वाटर रिएक्टर है उसको रीडिजाइन किया गया ताकि यहाँ से प्लूटोनियम ना बन सके। ये बातें JCPOA के अंतर्गत की गई थी और इसके अंदर कई ऐसी बातें की गई थी कि आपको जो इतने आपके यूरेनियम की माइंस हैं, जितने आपके हैवी वाटर रिएक्टर्स हैं, जितने आपके सेंट्रीफ्यूग हैं जो आप बना रहे हो, सेंट्रीफ्यूग अगर आपको वेपन्स बनाने हैं तो ज़्यादा चाहिए होते हैं, पावर अगर जनरेट करनी है तो बहुत कम सेंट्रीफ्यूग से भी आपका काम चल सकता है। तो वही ईरान को बोला गया था और सैंक्शंस उस पर हट जाते इसके बाद, और अगर वो इन चीज़ों को पूरा नहीं करता दोबारा सैंक्शन लगते। लेकिन दिक्कत ये आई है कि अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंटशिप में पहले ही इससे बाहर निकल चुका है और अभी तो ईरान के ऊपर अमेरिका लगातार सवाल उठा रहा है कि भाई आपने जो है यूरेनियम को एनरिच करना जारी रखा हुआ है और छुपा कर आप ये काम अभी भी कर रहे हो। तो इसलिए ईरान हालांकि कहता है कि नहीं नहीं हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे, पर अमेरिका के पास अब ये कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो कह सके कि हमारे एग्रीमेंट के तहत आपको ऐसा करना चाहिए, बल्कि वो ये कह रहा है कि ईरान एक रोग स्टेट है और अगर ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स आते हैं तो मिडिल ईस्ट में और तबाही मच सकती है। और इसीलिए ईरान में ये Earthquake सीधा सीधा कई जगहों पर ये खतरा इंडिकेट करता है कि शायद ईरान ने एक Nuclear Bomb बना लिया हो या उसको टेस्ट कर दिया हो। ऑलरेडी कई ऐसी एजेंसीज हैं जो कह रही हैं कि ऑलरेडी ईरान कुछ लेवल पे न्यूक्लियर वेपन्स बना चुका है, उसने उसे टेस्ट नहीं किया है। अभी तक जो JCPOA agreement के अंतर्गत बातें हुई थी, JCPOA मतलब होता है joint comprehensive plan of action, जिसके अंदर उनके ऊपर सैंक्शन हटाकर उन्हें कुछ मदद भी प्रोवाइड की गई थी फाइनेंशियली, लेकिन ये सक्सेसफुल हो नहीं सका। और अब जब ईरान में ये Earthquake आता है, उस स्थिति में जब ऑलरेडी ईरान दबाव में है, तो कई लोग ऐसा कह रहे हैं कि शायद सेमनम का ये प्रोविंस जो तेहरान से थोड़ा पास ही है, 110 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ये शायद एक ऐसी डिबेट है जिसके अंदर ये आरोप लगाना तय है कि ईरान ने अपना Nuclear Bomb टेस्ट करना शुरू कर दिया है। ये डेजर्ट के पास हुआ था और क्या ये एक पहल है जिसके तहत ईरान ने एक Nuclear Bomb बनाना शुरू कर दिया है? क्या ईरान अब एक न्यूक्लियर पावर बन चुका है जिसने वो टेस्टिंग स्टार्ट कर दी है? ये हम सब के लिए सोचने वाली बात है। याद रखिए, ये ईरान और यहाँ इसराइल, इसराइल के ऊपर है लेबनान, लेबनान में ऑपरेट करता है हिजबुल्लाह, जिनके कमांडर को इसराइल ने मार गिराया। दूसरी तरफ यहाँ गाजा, जहाँ पर हमास एक्टिव है, इनके भी लीडर्स को मार गिराया। और अब ईरान के ऊपर दबाव था। हाल में ही ईरान ने सऊदी अरेबिया के साथ मिलके रेड सी के रीजन में काम ये किया कि कम से कम वहाँ उन्होंने जॉइंट पेट्रोलिंग या मिलिट्री एक्सरसाइज की एक पहल शुरू की है। लेकिन ईरान अगर ये न्यूक्लियर टेस्ट करता है और अगर सही में उन्होंने ऐसा टेस्ट किया है तो इस खबर से न सिर्फ सऊदी अरेबिया परेशान होगा बल्कि इसराइल तो होगा ही होगा, और कई अलग देश जैसे यूएई और ओमान भी सोचेंगे कि शायद उनके लिए अब टेंशन बढ़ जाए, क्योंकि ईरान को इस रीजन में एक ऐसे देश की तरह देखा जाता है जो कई मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करता है। तो यहाँ अगर ये न्यूक्लियर टेस्ट ईरान ने किया है तो इसका मतलब कई देशों के लिए कई सारी दिक्कतें बढ़ जाएंगी। और सऊदी अरेबिया ऑलरेडी दुनिया के टॉप मोस्ट आर्म्स इंपोर्टर में एक बन चुका है, जो अपने डिफेंस को और ज़्यादा मजबूत करना चाह रहा है और वेपन्स खरीद कर अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना चाह रहा है। उस सिनेरियो में अगर ईरान ने एक्शन लिया है तो शायद अब सऊदी अरेबिया भी ऐसा कुछ एक्शन ले। हम आगे देखते हैं कि आखिर क्या खबर निकल के आती है, पर ये न्यूज़ तो बहुत वाइटल है जो हमें पता होनी चाहिए कि अगर ये धमाका सही में एक न्यूक्लियर टेस्ट है या नहीं। अपने व्यूज़ आप कमेंट सेक्शन में लिखिए कि क्या सही में ईरान ने ये टेस्ट किया हो सकता है या फिर ये कोई नॉर्मल Earthquake है और मीडिया इसको इस तरह से प्रोजेक्ट कर रही है। Thanks for watching OnlyIAS.